आज मैं आपको बैनाना वालनेट केक बता रही हूं जो एग्लेस है और वीट फ्लार से बना हुआ है इसके लिए इंग्रीडियंट्स है यह मैंने वीट फ्लार लिया है जैसे हम रोटी बनाते हैं चपाती बनाते हैं वो आटा है यह वन कप लिया है जो यह मैजरिंग कप है उसको मैंने लिया है यह देखिए यह वन कप है तो इसको मैजर करके मैंने यह आटा लिया है और वन फ यह बेकिंग पाउडर है जो मैं वन टी स्पून यूज करने वाली हूँ फ्यू ड्रॉप्स ऑफ वेनिला एसंस है यह सॉल्ट है जो मैं वन पिंच यूज करूंगी और वॉल्ट है जो मैंने हाफ कप कोसली चॉप लिया है बहुत महीन कातने की जूरत नहीं है थोड़ा मोट की जुबधा साइस के हैं गें。 थोड़ा पाकाइब हुआना च्याई जो नाना आप खाने के लिए छोड देते हैं कि हम नहीं खाना या अच्छा नहीं है वो आप ऐसे केक में यूज कर सकते है यह मैने डिश ली है इसको मैं बेक करने में हूँ odor करोंगी यह देखे मैंने यह ओयल इसको ऐसे ग्रीस कर लिया है उसके बाद हम ऐसे चारो तरफ से इसको मैदा को फैलाएंगे ऐसे ही किनारे से लगाएंगे एकस्यलाइदा को इसमें निकाल लेंगे इससे हमारा जो केक है वो चिपकता नहीं है और आप पाजमेन पेपर भी यूज कर सकते हैं लेकिन इससे भी केक जो है इंजीली निकलाता है यह देखिये चारो दरफ से हमने एकस्यलाइदा को निकाल लिया है दस्ट करके और इट इस रेडी टू बेक तो आईए स्टार्ट करते हैं बैनाना को हमने पीसिस में काट लिया है पहले अच्छे से छील लिया फिर काट लिया अब हम फोक की मदद से ऐसे इसको पूरा मैश कर देंगे से काफी अच्छे से मैश हो गया है इतना हमें इसको अच्छे से मैश करना इससे मैश हो जाएगा अब ये है उसमें डालने के लिए ये वीट व्blowing है इसमें मैब करी में बेकिंग पौड़र डाल रही हूं बेकिंग सोडा और पशल में इसमें टाल रही हूँ theoretical केटाव सट एक हो निए मिलंगे और तना दूप kinky लेकिंगे ऑuffs 건्नेal कि कहीं से मिलशी दालरे हूं केसे मिलंद करते में स्केट कि दूर्म सबस्के क्लावा में तयार करते हैं ना कि तैब सबस्कारय भाल कוש़ी हुगा इसमें मैं ऑईल डाल रही हूँ, कर्ड डाल रही हूँ और इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे एक ही डाइरेक्शन में मिक्स करना है बहुत टेस्टी बनता है आप जरूर ट्राई कीजेगा और अगर आपको यह मेरी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज लाइक करना और शेयर करना बिल्कुल मत भूलेगा और बैल आइकन जरूर प्रेस कीजेगा ताकि मेरी लेटेस्ट अब्रेट्स आप तक पहुं सकें आपको यह त्राइग मेरी बैस्ट टो गीव यू गुड्रेसिपीस यह देखें अच्छे से मिक्स हो गया है अब हम इसमें च्छानावा आटा डालते हैं आटे से पहले हम इसमें मैश किया हूँ बैनाना डालेंगे मिक्स करेंगे यह हमें ने मिक्स कर लिया है अब उसमें हम थोड़ा आटा डालते जाएंगे और इसको चलाते जाएंगे यह जब केक बनकर कियार होगा तो बैनाना की वज़े से कई कई हैं मॉइस्ट होगा और वालनट डालेंगे तो कुछ क्रिश्पी लगेगा ऑबर इसमें डालके mix करते जाएंगे, यह हमारा अच्छे से mix हो गया है, और consistency आप देख सकते हैं, इस चाइब की हमें चाहिए, यह देखिए, क्योंकि केक में measurement बहुत माइने रखता है, अगर आपने उसको अच्छे से measure किया है, तो फिर कुछ भी सोचने की जुरत नहीं है, यह द यह देखिए, mix हो जाएं बीच में, इस type से हम इसको आटे से मैदा से किसी से भी आप डाल रहे हैं, कोई भी dry fruits आप डालते हैं, हम इसको walnut से बना रहे हैं, तो इस type से coat कर लें, तो इस type से गोट कर लें, टू-3 drops मैं इसमें vanilla essence डाल रही हूं, यह optional है, आप चाहें तो यह walnut डाल रहे हैं, तो हमारा यह केक का बैटर बिल्कुल अच्छे से त्यार हो गया है, एक ही direction में हमको घुमाना है, आटे को चानना है, दो-तीन बार, यह कुछ टिप्स हैं, जो केक को बहुत टेस्टी बनाती हैं, और अब हम इसको पहले इसमें डिश में डालेंगे, और फिर हमने अवन में रखना है, क्योंकि हमने अवन को पहले से ही प्री होट हीट होने रख दिया है, करी 15 मिनिट के लिए, यह देखे, दिस इस दे परफेक्ट टेक्शर, अब हम इसको लास्ट में 2-3 टाइम्स ऐसे टैप करेंगे, यह भी मस्ट है, और अब हम इसको अवन म रखेंगे, यह हमने 170 डिग्री पर रख दिया है, अवन टू अवन भी डिफरेंट होता है, तो 30 मिनिट के बाद हम इसको चेक करेंगे, अब हम चेक कर लेते हैं, बहुत अच्छा कलर आया है, येस बहुत अच्छा पक गया है, तो अब हम इसको डी मोल कर लेते हैं, केक हमारा ठंडा हो गया है, आप देख सकते हैं, अब इसकी साइड्स इसने छोड़ दी हैं ठंडा होने के बाद, फिर भी हम इसको हलका सा नाइफ से ऐसे साइड्स इसकी खोलेंगे, लेकिन ये ठंडा होने के बाद ही करना है, गरम नहीं करना है केक को, गरम के साथ, अब हम इसको इसमें डी मोल करेंगे, थोड़ा उपर से इसे टैप करेंगे, और ये देखे कितना अच्छा बेख हो गया है, कितना सुन्दर कलर आया है, आप जरूर ट्राइ कीजेगा, सभी अवन का अलग-अलग होता है, आप 20 मिनिट के बाद जरूर चेक करना शुरू कीजे, ये देखे, कितना यमी केक बन कर त्यार हुआ है, वेट नहीं हो रहा है, अभी लग रहा है कि पीसिस कट करके खालिये जाएं, और टेस्ट किया जाए कि कैसा लगा है, ये मैंने ये देख सकते हैं, और इसमें बीच में अलमन्स हैं, अच्छे से पग गया है, हमारा केक बहुत टेस्टी है, और बहुत खुशी हो रही है, अपना केक ऐसे बनते वे देखकर, तो जरूर ट्राइ कीजेगा, और कीप चेकिंग, अवन तो अवन डिफरेंट होता है, 20 बुल किंग खब खगी दिखरेंट है, और कीजेगा थाइब जर शवन पूलमन्स है, और मजद रही है, और मकाश में इसमें घुबखाय, और इसमार कोशशी है, और इसमारेंगाई की प्रणायों डिफरेंट, ट्र टो आ है, और रही है, और वजरेंगाई new वे